निर्मला सितारबन जी और उनकी टीम को मैं citizen friendly, development friendly और future oriented budget के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूं। ये देश को समरुद्ध और जन जन को समर्थ बनाने वाला budget है। इस budget से गरीब को बल मिलेगा, युवा को बहतर कल मिलेगा। इस budget के माध्यम से मध्यमबर को प्रगती मिलेगी, विकास की रप्तार को गती मिलेगी। इस budget से tax व्यवस्था का सलरी करना होगा, infrastructure का आधुनी करना होगा। ये budget उद्ध्यम और उद्ध्यमियों को मजबुत बनाएगा, देश के विकास में महलाओं की भागिदारी को और बढ़ाएगा, ये budget सिक्षा को बहतर बनाएगा, artificial intelligence और space research के लाब को लोगों के बीच पहुचाएगा। इस budget में आर्थिक जगत के reform भी है, आम नागरिक के लिए ease of living भी है और साथ ही गाव और गरीब का कल्यान भी है। ये budget एक green budget है, जिसमें परियावरान, electric mobility, solar sector पर विशेस्ट बल दिया गया है। पिछले पांच साल में देश निराचा के मातावरान को पीछे छोड़ चुका है, उस में मातावरान से भाहर निकल गया है। अज़ देश उम्मीदों से भरा हुआ है, आत्म विश्वास से भरा हुआ है। बिजली, गैस, सड़क, गंदकी, प्रस्टाचार, वियाईपी कल्चर, अनेक अनेक कठिनाईयां, सामान ने मानवी को अपने हक के लिए जद्दो जहाद की जिन्दगी, याने एक प्रकर से खुद से उसको जूजना पड़ता था। उसको कम करने के लिए हमने लगाता प्रयास किये हैं, सफलता भी मिली है, आज लोगों के जीवन में नई आकांच्छाएं और खुप सारी अपेक्षाएं हैं, ये बजेट देश को विश्वाद दे रहा है, कि इने पूरा किया जा सकता है, ये विश्वाद दे रहा है, कि पतिस ही है, और इसलिए लक्ष पर पहुंचना भी निस्टी था है, ये बजेट आशा, विश्वार और आकांच्छा का बजेट है, ये बजेट 21 सदी के भारत की अपेक्षाओं को पूरा करने और न्यू इंडिया के निर्मान में एक एहम कड़ी साबित होगा, ये वर 2022 यानि आजादी के 75 वर्ष से जुड़े संकल्पों को पूरा करने में देश का मार्ग निर्धारन करेगा, पिछले 5 वर्ष हमारी सरकार ने गरीब, किसाम, दलित, पीडित, सोशित, वंचित को ससक्त करने में एमपावर करने के लिए अनेक भीत कदम उठाए, अब एमपावर्मेंट उन्हें देश के विकास का पावर हाउस बनाएगा, पांच ट्रिलियन डॉलर एकनमी यानि की पांच लाग करोड डॉलर की अर्थिववस्ता के सपनों को पूरा करने की उर्जा, देश को इसी पावर हाउस से मिलेगी, बजेट में, क्रिसी खेत्रे में, स्ट्रक्शल रिफार्म के लिए नई योजनाओं का एलान किया गया है, पी-एम किसान सम्मान निजी के माध्यम से किसानों को सीधे लगबग 87,000 करोड, 87,000 करोड रुपिय का ट्रांसपर हो, या 10,000 से ज़्यादा फार्मर, प्रोडूसर, और नेशन, एप्पी-ओ का संकल मच्वारों के लिए प्रधान मंत्री मत्स्य संप्रदा योजना हो, या नेशनल वैराउसिंग ग्रीड की स्थापना ये योजना है, वर्स 2022 तक किसानों की आए दो गुनी करने में प्रभावी भूमी का निभाएगी, ग्रामीन अर्थेववास्ता में निवेस बढ़ाने से गाउं में ही रोजगार के नए अवसर भी बढ़ेंगे, जन शक्ती के बिना जल संचय संभव नहीं है, जल संचय जन अंदोलन की भावना से ही हो सकता है, इस बजेट में वर्तमान ही नहीं, भावी पीडी की चिंता स आप साप नजर आती है, स्वच्छ भारत मिशन की तरह हर गर जल का अभियान देश को जल संकर से निपटने के लिए पूरी तरह सक्षम बनाएगा, बजेट में लिए गए फैसले, अगले दसक की निव मजबूत करने के साथ ही नव जबानों के लिए नई संभावनाओं के द्वार खोलेंगे, ये बजेट आपकी अपेच्छाओं का, आपके सपनों का, आपके संकल्पों का भारत बनाने की दिशा में एक एतिहासिक कदम है, मैं कल काशी में इस विशह पर विस्तार से बात्चित करने वागा हूँ, लेकिन आज मैं फिलहाल फिर एक बार, बित्नमंत्री और उनकी पूरी टीम को बहुत-बहुत बधाई देता हूँ, और भारत के समी नागरिकों को उजवल भविश के लिए अनेक अनेक शुबकावनाई देता हूँ, बहुत-बहुत धन्यवाद.